दोस्तों अड़वा चले मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों यदि आपका मोबाईल फास्ट चार्ज नहीं होता है न तो आज किस वीडियो को आप बिलकुत ध्यां से दिखीगा क्योंकि इस वीडियो के अंदर कुछ ऐसे श्टिक बताऊँगा कुछ ऐसे सेटिंग बताऊँगा और ट्रिक बताऊँगा जिससे कि आपका मोबाईल काफी जादा फास्ट चार्ज होनी लगेगा क्योंकि दोस्तों जबी भी आप नया स्मार्ट फॉन लेते हैं तो समय के साथ साथ आपका मोबाईल काफी जादा स्लो हो जाता है चार्जिंग करते होंगे जबी आप नया मोबाईल परचेज करते हैं तो आप एक से लेके छे मैना तक आप मोबाईल को चार्ज करते होंगे तो आपका far charge होतागा लेकिन धीरे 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 आप कुछ ऐसे गलतिया करते हैं इस वज़े से आपके mobile के अंदर जो far charging होती है वो काफी जादा सुल हो जाता है अगर आप ये गलतिया आप दो बार नहीं करते हैं तो आपका mobile बिलकुल नहीं के तरह far charging होने लगेगा अगर दोस्तों जानना चाते हैं कि ऐसी कुछ आग गलति करते हैं और ऐसी कुछ ट्रिक है जिससे कि आपका mobile far charge हो जाए तो ये वीडियो आप पूरी ध्यान से देखेगा तो चले मैं आपको बता देता है इस वीडियो के अंदर मैं कर लेता है वीडियो स्टार्ट मेरा नहीं सितारे और आप देखने हो गटोगा YouTube चैनल दोस्तों देख सकते हैं यह रहा मेरा mobile phone और चले मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह से अपने mobile को far charging कर सकते हैं जी हाँ लेकिन इससे पहले आपको क्या करना होगा इस वीडियो को सबसे पहले कर देना होगा लाइक जो बिलकुल फ्री होता चैनल कर लिजगा सबस्क्राइब और यहां पर बेल आइकोन होगा इसे दबा दी जगा इस वीडियो को जाज़ए लोग तक शेर करें और दोस्तों जाने के बाद एक छोटा सा कॉमेंट करना होगा यहां पर बता देता हूँ फास्ट चार्जिंग यहां पर कमेंट करना होगा और यहां पर सेंड कली जे बस यह छोटी से काम करने कि tragically बाद दो क्वा melhor दोस्तों को मैं बदाने बाब दियाना से मैं आपको स्टेप बया सार कोबर लगाएंगे यह वाला जो कोबर देखते हैं यह कोबर आप लगाते हैं तो आप कोबर से निकाल करके चार्जिंग कर सकते हैं क्योंकि आप कोबर में लगाएंगे ना और कोबर में लगाने की वाद चार्ज करते हैं तो आपका मोबाल काफी जादा हीट हो जाती है और इस वज़े से आपका मोबाईल की जो चार्जिंग होती है वो फास्ट नहीं हो पाता है, हीटिंग की वज़े से फास्ट चार्जिंग नहीं हो पाता है, क्योंकि मैं खुद ट्राइ करके देखा हूँ, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, उसके बाद दूसरा कंडिशन यह ह है कि जब भी आप मोबाईल को चार्ज वेगरा करते है ना, तो आप अपने मोबाईल की जो डेटा है ना, वो आप आफ कर दी, जहां पर बंद कर दीजे, इंटरनेट डेटा को, जी हां, अगर आप इंटरनेट डेटा को बंद कर देते हैं, इससे भी आपका मोबाईल काफ परसन फा चार्जिंग होने लगेगा, क्योंकि आपका 30 मिनट जो चार्जिंग में लगता था पहले, लेकिन यह सभी ट्रिक को इस्तेमाल करने से आपका मुबायल इतना फा चार्जिंग होने लगेगा, जो आपका किमती समय है, बचाने वाला है, उसके बाद दुसकर तीसरे अगर आप ब्लेक वाल पेपर लगाते हैं तो आप काफी ज़्यादा फाल चार्जिंग होने लगेगा उसके बाद छौथा क्यों चैलड dazu आप Hyundai आप अपने अपने ऑयल की जो लाइटिंग होती है वो ज्यादा ना बढ़ह से आप पूरा कम कर दें, कम करने से क्या होगा, कि आपका mobile काफी ज़्यादा far charging होने लगेगा, क्योंकि light भराने से क्या होता है, कि जब भी आप charging में लगाएंगे, तो ये light आपके mobile की जो बैटरी होती है, जल्दी dawn करता है, इदर से dawn भी करता है, और light भी बढ़ा होता है, तो दोनों में टकर होती है, और इस वज़े से आपका mobile far charging नहीं हो पाती है, उसके बाद दोस्तों पाचमा ट्रिक की बात करूँ, जो आपको बिलकुल ध्यान से करना होगा, और ये ट्रिक को आपको तो 100% follow करना होगा, तो ये ट्रिक कौन सी है, जैसे कि आपका mobile चालू है, तो जब भी आप charging में लगाते हैं, तो आप अपना mobile को lock कर दे, जी हाँ, बिलकुल ध्यान से देखेगा, कि अपने mobile को lock करके charge बिलकुल 100% करना चाहिए, ये नहीं कि आप mobile को charge भी कर रहे हैं, mobile का light on है, chatting वेगरा कर रहे हो, इससे क्या होगा कि आपका mobile की battery 100% खड़ाब होगा, और आपका mobile कवी जिन्दगी में fast charging नहीं होगा, तो lock लगा करके जरूर चार्जे कीजिएगा, उसके आचमा ट्रिक की बात करें, दोस्तों आप जबी भी MPR अपना अबेटर से charging वेगरा करते होगे, तो इससे भी आपका mobile charging नहीं होता है, जी हाँ, तो आप जो भी company वाला आपको यहाँ पर एक power adapter देटर देता है, तो यहाँ पर देखेंगे कि MPR यहाँ पर होता है, जैसे कि 1 MPR होता है, 2 MPR होता है, 3 MPR होता है, 5 MPR होता है, यानि जो भी MPR होता है आपका जो power adapter होती है, तो आप अलग अलग वोल्ट का आप जरूर नहीं try कीजिएगा, जो आपको company देता है, जो आपके mobile के अंदर support करता है, जैसे कि 1 MPR सपोर्ट करता होगा, या 2 MPR सपोर्ट करता होगा, तो वही adapter से आप जरूर चार्ज कीजिएगा, इससे भी आपका फरक परता है, तो इस बात का जरूर ध्यान दीजिएगा, ठीक है, तो last और आखिरी trick की बात करूँ, कि आपको वह setting में जाना होगा, ठीक है, अपने mobile के setting में जाने के बाद, नीचे scroll down करेंगे, scroll down करने के बाद, यहाँ पर आपको मिल जाएगा, system, system में चले जाएगा, system में जाने के बाद, यह double pro option मिल जाएगा, अगर आपको double pro option नहीं मिलता है, तो award में पहले जाएगे, अवर्ट में नीचे scroll down करना होगा, scroll down करने के बाद, आपको एक setting मिलेगा, जो आपको करना काफी ज़रूरी होगा, तो चले मैं आपको बता देता कि वो कौन सी setting है, यह वाला देख सकते, यह setting मिल चुका, background process limit, इसे click करने के बाद, यहाँ पर no background process click कर देना होगा, इसे क्या होगा, कि जो भी mobile के अंदर जो application running में चलता है, वो पूरी की पूरी यानि stop हो जागा, और इस वज़ए से आपका mobile की जो बैटरी है ना, काफी जादा fast charging होने लगेगा, जी हाँ, क्योंकि यह जो setting करने के बाद, आपको mobile के अंदर जितनी भी running application होता है ना, वो सारी की सारी application stop हो जागा, background में run नहीं करेगा, इस वज़ए से आपका mobile fast charging होने लगेगा, दोस्तों जो भी मैंने आपको stay follow किया हूँ, और trick में बताया हूँ, वो 100% एक बाद जरू try की जगा, मुझे उमेदे कि यह trick आपको 100% काम आएगा, और आप एक बाद जरू try करके जरू देखिएगा, ठीक है take care and good bye